Hey guys and hope you all are doing well. मैं हूं आप लोगों का होस्ट दोस्त पुनीत और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे, अगर आप एक Gimbal लेने का प्लान कर रहे हो अंडर 55,000 की प्राइस रेंज के अंदर, तो आपको दो Gimbal अभी मार्केट में ट्रेंड कर रहे हैं बहुत ज़्यादा। एक है DJI का RS3 और एक ZHIYUN का भी नया Gimbal आया है CRANE 4। तो इन दोनों में से कौन सा Gimbal आपको लेना चाहिए अपने प्रोडक्शन पर्पसेस के लिए, इस वीडियो में मैं बेसिकली आपको क्लैरिफाई करने वाला हूँ दोनों के मेजर कंपैरिजन, प्राइस रेंज और इन सब में देखने के बाद में कौन सा Gimbal आपके प्रोडक्शन के लिए सही रहेगा। अभी वो दोनों Gimbal मेरे पास में हाल फिलहाल नहीं है, बट दोनों ही Gimbal मैं ओन करता हूँ। मैं अभी ट्रैवल कर रहा हूँ, एक दूसरे स्टूडियो में हूँ जहाँ मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो ये ज्ञान वाला वीडियो नहीं है, ये प्रैक्टिकल वीडियो है जहाँ पे मैंने दोनों ही Gimbal को काफ़ी टाइम तक यूज़ किया। उसके बाद महसूस किया कि क्यों ना इसके ऊपर एक वीडियो बनाया जाए जहाँ पे हम इसका मेजर कंपैरिजन डिस्कस करें। तो स्टार्ट करते हैं बिना वक्त गवाए, चलिए शुरू करते हैं गाइस, let's get started. देखिए, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं मार्केट में अभी दो Gimbal इस प्राइस रेंज में काफ़ी अच्छे चल रहे हैं। ऑफकोर्स DJI RS3 काफ़ी पुराना Gimbal हो गया है और अभी ZHIYUN CRANE 4 recently release हुआ है। तो इन दोनों के बीच में मेजर डिफरेंस क्या है? देखिए, दोनों ही सेम प्राइस में आते हैं, लगभग 50 से 55 हज़ार रुपये के आसपास मार्केट में आपको प्राइस मिलती है ZHIYUN की भी और DJI की भी। एक एडवांटेज जो मुझे लगता है ZHIYUN के गिम्बल्स का, पूरा बैग साथ में आता है, एक हार्ड केस Gimbal का साथ में आपको देखने को मिलता है, जो कि DJI में नहीं आएगा। DJI में आपको बैग सेपरेटली परचेज करना पड़ेगा, which again cost you around 2500। उन्होंने लास्ट ईयर से ही अपने गिम्बल्स के साथ में बैग डालना बंद कर दिया। अगर आप प्रो कॉम्बो लोगे which is around 65,000 rupees के आसपास वाला, then only you will able to get a bag जिसके अंदर आप उसे कैरी कर सकते हो। बट ZHIYUN में अगर आप, आप कॉम्बो ले रहे हो, प्रो कॉम्बो या नहीं भी ले रहे हो, तो भी आपको प्रॉपर कैरिंग केस मिलता है, which is great, क्योंकि आप जब Gimbal हम हमेशा ट्रैवल में कैरी करते हैं और उसके लिए एक अच्छा बैग, रिलायबल बैग होना साथ में ज़रूरी है, ठीक है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं पेलोड कैपेसिटी की। तो ZHIYUN का Gimbal जो है CRANE 4, वो 6 kg तक का पेलोड ले सकता है, काफ़ी हैवी पेलोड ले सकता है। और Gimbal का जो वेट है, Gimbal का वेट लगभग जो 1.3 kg के आसपास हमें देखने को मिलता है। तो दोनों ही Gimbal का जो वेट है वो लगभग 1.3 kg के आसपास का है, बट पेलोड कैपेसिटी CRANE 4 की बहुत ज़्यादा है, लगभग 6 किलो डबल पेलोड ले सकता है DJI RS3 से। DJI RS3 का जो पेलोड है वो लगभग 3 kg का है। मैंने क्यों पर्सनली CRANE 4 ज़्यादा मुझे इन दिनों में पसंद आने लगा है, रीज़न because मैं उस पर FX6 जैसा भारी कैमरा, बड़ा कैमरा बैलेंस कर सकता हूँ, जो कि मेरे DJI RS3 के साथ में नहीं होता। अगर मुझे उतना भारी कैमरा बैलेंस करना है DJI के Gimbal पे, तो उसके लिए RS3 Pro लेना पड़ेगा मुझे, और RS3 Pro जो है वो 1 लाख रुपए के आसपास का है, काफ़ी हाई प्राइस है उसकी मार्केट में। तो इस केस में मुझे लगता है CRANE 4 एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है अगर आप बहुत हैवी कैमराज इस पर बैलेंस करने वाले हैं, भारी लेंस लगाने वाले हो, रिगअप करने वाले हो कैमरा को प्रॉपरली और बैलेंस करना चाहते हो, तो CRANE 4 एक राइट सोल्यूशन रहेगा आपके पर्पस के अंदर। तो पेलोड कैपेसिटी में I think CRANE 4 ज़्यादा अच्छा ऑप्शन है। फिर दूसरी बात है कि CRANE 4 में एक और अच्छी चीज़ कंपनी ने ये करी कि बिल्ट इन LED light भी डाली है। तो 10 वॉट की LED light है जो कि की लाइट और फिल लाइट दोनों का काम कर सकती है शूट में।
तो वो एक और एड ऑन एडवांटेज मुझे पर्सनली लगता है जो कि DJI में नहीं हमें देखने को मिलता। आप ये मत सोचिएगा मैं CRANE 4 की ज़्यादा तारीफ कर रहा हूँ, ये एक पेड वीडियो है, बट ऑफकोर्स मैं इस Gimbal को यूज़ कर रहा हूँ तो I know कि एडवांटेजेस दोनों के बीच में क्या है। CRANE 4 का एक और एडवांटेज ये है कि उसमें हमें रेस्ट आर्म और जो है वो उसका स्लिंग सपोर्ट आता है। तो स्लिंग सपोर्ट और रेस्ट आर्म आपके शूटिंग टाइम पे, क्योंकि जब आप Gimbal यूज़ करते हैं तो आपका हाथ जल्दी भर जाते हैं because of wait रहता है Gimbal का और कैमरे का। तो इस केस में शूटिंग आर्म मिल रहा है, रेस्ट सपोर्ट मिल रहा है, आपको हाथ में ना काफ़ी कंफर्ट रहेगा जब आप लॉन्गर पीरियड के लिए वीडियो शूट करोगे। तो ये एक और एडवांटेज हमें जो है वो DJI से कंपैरेटिवली ZHIYUN में हमें देखने को मिल जाता है। तो ये कुछ एड ऑन है जो ZHIYUN के Gimbal में हमें एक्स्ट्रा मिलते हैं। अब एक जो चीज़ आजकल पॉपुलर है वीडियो शूटिंग के अंदर वो है वर्टिकल शूटिंग, और DJI RS3 as of now vertical shooting को सपोर्ट नहीं करता बाय डिफ़ॉल्ट। साथ में जब आते हैं तो उसकी एक अलग एक्सेसरी खरीदनी पड़ेगी जो कि अगेन आपको पाँच से छः हज़ार की कॉस्ट पड़ेगी उसको यूज़ करने के लिए अगर आप वर्टिकल शूट करना चाहते हैं। बट ZHIYUN में आपको वर्टिकल शूटिंग मिलती है CRANE 4 में बाय डिफ़ॉल्ट बॉक्स में से, और रील्स का ट्रेंड आपको पता है क्रिएटर्स बहुत काम करा रहे हैं, तो वर्टिकल शूट चाहिए ही चाहिए आज के टाइम पे, जो कि ZHIYUN में अगेन एक और प्लस पॉइंट मुझे देखने को मिलता है। दोनों ही Gimbal जो है बिल्ड क्वालिटी वाइज बहुत अच्छे हैं, दोनों ही एल्यूमिनियम के बने हुए हैं, दोनों ही काफ़ी अच्छे फील होते हैं, काफ़ी रगिड फील होते हैं। DJI में एक एडवांटेज ये है कि जो उसकी बैटरी है वो रिमूवेबल है, तो आप उसकी बैटरी को रिमूव करके कैरी कर सकते हो। बट इधर जो है वो ZHIYUN के Gimbal में हमें रिमूवेबल बैटरी का ऑप्शन नहीं मिलता, आपको बैटरी जो है वो बिल्ट इन ही देखने को मिलती है Gimbal में। तो सम टाइम मेरे साथ में प्रॉब्लम हुई है एयरपोर्ट पे, मैंने Gimbal अपने कैमरा बैग में रखा हुआ था और मेरा बैग जो है वो पकड़ लिया गया जस्ट because of उसकी बैटरी अलग से स्कैनिंग में नज़र आती है। तो ये एक प्रॉब्लम आती है ZHIYUN के Gimbal में, थोड़ा ट्रैवलिंग के टाइम पे आपको प्रिकॉशंस लेने पड़ेंगे। बट बाकी you know built in battery काफ़ी अच्छी है। दोनों ही Gimbal जो है वो पीडी फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करते हैं और लगभग आपको 20 से 21 घंटे तक का बैटरी बैकअप दे देते हैं। अब एक और जो DJI में एडवांटेज मिलेगा आपको, जो रिसेंट एडवांटेज उन्होंने ऐड किया था, that is auto locking. तो Gimbal ऑटोमेटिक लॉक हो जाता है ऑफ करते ही, वो भी एक अच्छा फीचर है जो मुझे लगता है ZHIYUN को इंट्रोड्यूस करना चाहिए था। बट ZHIYUN में आपको ऑटो लॉकिंग का फीचर नहीं मिलता, बट नॉर्मल लॉक जो रहता है वो आपको देखने को मिलते हैं। दोनों ही गिम्बल्स ब्लूटूथ प्रोटोकॉल को सपोर्ट करते हैं। अगर आप सोनी कैमरा यूज़ करें तो सोनी कैमरास को आप वाया ब्लूटूथ कंट्रोल कर सकते हैं और प्रोटोकॉल आपको दोनों में ट्रिगर करने की मिल जाती है, कंट्रोल करने की मिल जाती है। दोनों ही Gimbal में आपको जो है वो काफ़ी बड़ी अच्छी डिस्प्ले मिलती है जहाँ पे आप उसके बिल्ट इन इफेक्ट्स और उसके मोड्स और इन सबको सिलेक्ट कर सकते हो। तो दोनों ही अच्छे हैं, तो कैलिब्रेशन वैलिब्रेशन करना है सब कुछ किया जा सकता है। तो ये कुछ की डिफरेंसेस हैं between of both of the gimbal. और मुझे पर्सनली क्या लगता है कि ZHIYUN का जो CRANE 4 है वो ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी Gimbal है, क्योंकि RS3 मैं मेरे पास है, मुझे वो इतना वैल्यू फॉर मनी नहीं लगता आज से पहले जब तक मैंने ZHIYUN का Gimbal नहीं चलाया था CRANE 4। तो CRANE 4 में एड ऑन एडवांटेजेस आपको मिल रहे हैं, प्राइस रेंज सेम है, कंपनी की वारंटी पॉलिसी बहुत अच्छी है। क्योंकि मेरे पास एक Weebill 3 था जो ख़राब हो गया था, और वारंटी के अंदर उन्होंने बहुत अच्छे से मुझे फैसिलिटी दिया, मेरे घर से पिक भी हो गया Gimbal, उन्होंने ठीक भी करा के और मुझे रिटर्न भेज दिया। तो उनकी जो सर्विस है ना वो बहुत अच्छी है। DJI की सर्विस में बहुत प्रॉब्लम्स आती हैं, पर्सनली मैंने नोटिस किया बहुत पैसा चार्ज करते हैं उनके रिपेयरिंग में, जो कि ZHIYUN में लोकल बेस पे सॉर्ट कहीं ना कहीं हो जाता है। तो ये एक एडवांटेज मुझे ZHIYUN के सिस्टम का लगता है और मुझे पर्सनली दोनों में से I think ZHIYUN एक वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट रहेगा CRANE 4 आपके लिए लेना, और आप उसे डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हैं। दोनों के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन डाले हुए हैं, जाके ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। और जितने भी सैम्पल शॉट मैंने मैंने Gimbal से शूट किए हैं वो सब एसलॉग में शूट किए थे, उन्होंने कलर ग्रेड किया है मैंने अपनी मास्टर लट्स को यूज़ करके। जो मास्टर लट मैंने बनाई है खुद से, जिनको आप प्रीमियर, दाविंची किसी भी सॉफ्टवेयर में ग्रेडिंग के लिए एक सिंगल क्लिक में यूज़ कर सकते हो। लिंक आपको मिल जाएंगे उसके भी डिस्क्रिप्शन में, तो जाके ज़रूर चेकआउट करना। Thank you so much for watching this video, stay tuned and keep shooting.